नमस्कार दोस्तों, मैं Ayurveda Acharya Jignashu Chauhan Ask Ayurveda YouTube channel के इस पंद्रहवें वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में बृहण चिकित्सा के विषय में जानेंगे। बृहण चिकित्सा क्या है? जो कुछ भी शरीर के धातु, दोष, मल आदि में से एक अथवा अधिक की वृद्धि करके शरीर की वृद्धि करे वह बृहण चिकित्सा है। यह चिकित्सा सामान्य रूप से संतर्पण के अंतर्गत समाविष्ट हो जाती है। बृहण चिकित्सा किसे करानी चाहिए? क्षीण यानी कि जिसके शरीर के दोष अथवा धातु अथवा मल सहसा यानी अचानक आवश्यकता से अधिक कम हो चुके हो अथवा लंबे समय से किसी एक अथवा अधिक वजह से आवश्यकता से अधिक कम हो रहे हो, वह क्षीण है। क्षत धातु क्षीणता की वजह से अथवा किसी चोट की वजह से अथवा प्रकुपित वायु और पित्त के कारण कोष्ठ में किसी एक अथवा अधिक तरह की पीड़ा होना, यह पीड़ा क्षमता से अधिक व्यायाम की वजह से भी होने की संभावना है। शोष, अर्श, ग्रहणी दोष आदि रोगों के कारण कृश हुए यानी कि पतले हो चुके लोगों को बृहण कराना चाहिए। कृश इसके बारे में सविस्तर कार्श्य के विषय में देखेंगे। वृद्ध यानी बूढ़े लोग जिनमें स्वभाव से ही वायु की अधिकता रहती है और धातु स्वभाव से ही क्षीण होती रहती है। स्त्री नित्य संभोग अथवा मैथुन में प्रवृत्त लोगों के शुक्र आदि धातु के क्षय होने की वजह से उनमें बृहण यथा योग्य कराना चाहिए। मद्य नित्य मद्य यानी शराब शराब आदि नशे के गुण शरीर के धातु के गुणों से विरुद्ध होने के कारण धातु क्षय करते हैं। ग्रीष्म ऋतु यानी गर्मी की ऋतु का समय। कभी-कभी रोगी कृश और दुर्बल होने पर भी स्रोतोरोध, आम अथवा विदा जैसी परिस्थिति में चिकित्सक यथा योग्य प्रथम दीपन, पाचन, उपवास तथा संशोधन आदि रूप लंघन चिकित्सा का प्रयोग करते हैं। यह चिकित्सा कैसे काम करती है यह हम यथा योग्य यथा रोग के विषय में देखेंगे। दोस्तों, अब तक यदि आपके कोई प्रश्न के जवाब न मिले हो तो कमेंट सेक्शन में अवश्य बताएं, उनका उत्तर हम आने वाले वीडियो में देने का प्रयास अवश्य करेंगे। जी धन्यवाद।